ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज जिस तरह से पत्रकारिता पर, मीडिया पर सवाल उठाए जा रहे हैं, इसी के मद्देनज़र हमने आज हमारे स्टूडियो में एक ख़ास मेहमान को मदऊ किया है, जनाब ऋषिकेश बहादुर देसाई, जो बुनियादी तौर पर वो धारवाड़ अगड़ी गांव से हैं। इनका कॉलेज हुबली के कड़सिद्धेश्वर कॉलेज से हुआ है, उनका वहाँ पर डिग्री हुई और उन्नीस सौ अट्ठानवे से वो सब में पहले विजय कर्नाटका में उन्होंने अपनी सहाफ़त को शुरू किया। फिर इसी सफ़र को तवील करते हुए दो हज़ार से दो हज़ार चार तक एशियन एज में वो पत्रकारिता करते रहे। इसके बाद वो सहाफ़त का सफ़र जारी रखे, तीन साल तक टाइम्स ऑफ इंडिया में किया और अब पिछले चौदह साल से मुस्तकिल द हिंदू के लिए वो अपने खिदमात अंजाम दे रहे हैं। लिहाजा वो हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले ऋषिकेश भाई, आपका हमारे चैनल पर खैर मकदम इस्तकबाल। सवाल बहुत सारे हैं लेकिन मैं कुछ ही सवाल करूंगा, जैसे ख़ासकर आपका एक तवील अरसा रहा, बड़े अखबारों में आपने सहाफ़त के खिदमात अंजाम दिए हैं, लिहाजा ये कहिए कि जिस तरह से आज मीडिया को गोदी मीडिया कहना शुरू किया गया है, इस पर आप क्या कहेंगे?
Thank you, आप यहाँ हमको बुलाए और बोलने का अपॉर्चुनिटी दिए। देखिए, ये हमको समझना चाहिए कि ये सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं है। फर्स्ट, पूरे दुनिया में जो रूलिंग क्लास है, चाहे वो कोई पार्टी हो या कोई एक आदमी हो या कोई वहाँ का मिलिट्री हो या कोई और कोई सिस्टम हो, बहुत से देशों में, हिंदुस्तान और बहुत से देशों में जो रूलिंग क्लास है, सिर्फ उसकी तरफदारी करना, उसकी वकालत करना और वो बहुत अच्छा है बोलना और लोगों का जो रियल इश्यूज़ है उसको नज़रअंदाज करना, ये बहुत ज़ोरों से चल रहा है। इसको इंग्लिश में लैपडॉग मीडिया बोलते हैं। इसका थोड़ा बैकग्राउंड ये है कि आपको याद होगा, अमेरिका में Richard Nixon president of America थे, तो उन्होंने क्या किया, अपने अपोजिट पार्टी के ऑफिस में उ-, उन्होंने चोरी कराया। किसी तीन लोगों को उन्होंने पैसा देके अपोजिशन पार्टी के ऑफिस से उन्होंने बहुत कीमती कागजात चोरी कराए। उसको न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट ऐसे बड़े-बड़े न्यूज़पेपर में उसका इजाफा हुआ और उसमें बहुत दो बड़े रिपोर्टर्स थे, कार्ल ब्रूनस्टीन और बॉब एडवर्ड बोल के।
वो जो वो लिखते रहे, वो इतना हद तक गया कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इस्तीफ़ा दे दिया। रिचर्ड निक्सन इस्तीफ़ा दे के बाहर आया, उसको वाटरगेट स्कैंडल बोलते हैं। उस टाइम पे जो उनका एडिटर था, उनका नाम था बेन ब्रैडली। वो बोलते थे कि डेमोक्रेसी में मीडिया का जो स्थान है वो कुत्ते का स्थान है। वो एक जागृत कुत्ता है, वॉचडॉग है, जो हमारे घर में कोई चोर आए तो मालिक को जगाने का काम करना चाहिए। लेकिन जो पॉलिटिशियन है, जो पावर में है, जो सत्ता में है, सत्ता परस्त है, उसको ऐसा लगता है कि मेरे खिलाफ कोई ना बोले, मैं जो करूं वही सच है। तो उसको ऐसा लगता है कि मेरे घर में भी कुत्ता होना चाहिए, लेकिन वो मेरे गोदी में होना चाहिए, लैप डॉग मीडिया होना चाहिए, वॉच डॉग मीडिया बोल नहीं है बोल के बेन ब्रैडली ने बहुत पाल बहुत साल पहले 1970 में कहा था। उसी के वर्ड प्ले बोलते हैं हम उसको इंग्लिश में, वो शब्दों से खेलने का जो अंदाज़ है वो रवीश कुमार ने उस शुरू किया। वो मोदी मीडिया बोलने से <clears throat> GODI MEDIA बोलना उन्होंने शुरू किया, क्योंकि लोगों को ऐसा लगे कि वो एक ही चीज़ बोल रहा है। लेकिन उसका बैकग्राउंड ये है, बेन ब्रैडली का जो डेफिनेशन है वॉच डॉग और लैप डॉग, एक कुत्ता जो होना चाहिए आपके घर में वो बाहर बैठना चाहिए और अगर कोई चोर आए तो भौंक के आपको जगाना चाहिए। वो छोड़ के वो अगर आपके गोद में बैठता है और अपना काम नहीं करता है और वो लोगों की तरफदारी नहीं करता है, सिर्फ ये बोलता है कि जो तुम कर रहे हो बहुत अच्छा है, तो उसके खिलाफ में एक <clears throat> मुहिम होना चाहिए, लोगों में जागृति आना चाहिए, लोगों को समझना चाहिए कि हमारी आवाज़ मीडिया में, डेमोक्रेसी में मीडिया का स्थान क्या है, मतलब ये बुनियादी मामला है। डेमोक्रेसी में मीडिया का स्थान सरकार को अच्छा बोलने का काम नहीं है, वो सरकार की पीआर एजेंसी नहीं है। मीडिया बोले तो सरकार का एडवर्टाइजिंग एजेंसी नहीं है, उसके लिए दूसरा डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन बोल के, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक रिलेशंस बोल के, वो सब अपने काम करने के लिए हो। वो सरकार के काम को लोगों तक पहुंचाना और सिर्फ अच्छा फीडबैक सरकार को देना, वही काम में वो लोग व्यस्त हैं। लेकिन मीडिया का काम वो नहीं है। मीडिया का काम सरकार का पीआर एजेंट रहना नहीं है, सरकार का एडवर्टाइजिंग एजेंट रहना मीडिया का काम नहीं है। मीडिया का काम दो है मेरे, मेरे अंदाज से। एक, सरकार का जो स्कीम है, जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, वो हर गरीब आदमी तक पहुंचता है या नहीं, और जिसको पहुंचता है वो उसका उसका हकदार था, मुस्तहक था या नहीं, ये बोलना पहला मीडिया का काम है। दूसरा मीडिया का काम ये है कि लोगों की मन में क्या है, लोगों की मन की बात करना, कोई बड़े आदमी की मन की बात करने का नहीं है। लोगों के मन में क्या है, लोग अपनी ज़िंदगी में क्या मुश्किलात देख रहे हैं, क्या उनके तरफ से प्रॉब्लम उनके दिल में क्या है, हुँ? किस चीज़ से वो डरते हैं, वो कल अपने ज़िंदगी के बारे में क्या वो चिंता कर रहे हैं, वो लोगों के मन में जो है वो बात को लेके जाके जो हमको हमारे रूलिंग क्लास है, जो हमारे ऊपर राज करते हैं, उनको बोलने का ये दूसरा मेरा। इसीलिए एक बहुत बड़ा जर्नलिज्म राइटर जो इंडिया में हो चुके हैं, उनका नाम था ईपन, उन्होंने कहा है कि media is the eternal opposition, मतलब कोई भी पार्टी सत्ता में आए मीडिया हमेशा अपोजिशन में रहना चाहिए बोल के। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बोलता हूँ, इंग्लैंड में गार्डियन बोल के एक बहुत बड़ा पेपर, वो <clears throat> अपने आप को एटर्नल अपोजिशन बोल के बुलाते हैं, हम हमेशा अपोजिशन पार्टी में रहते हैं। हालांकि वो थोड़ा लेबर पार्टी की तरफ उनका झुकाव है, लेबर बोले तो काम करने वाले गरीब, उनके जो प्रॉब्लम है, उनके जो मसाइल हैं, उनको हाईलाइट करना वो गार्डियन का काम है। फिर भी लेबर पार्टी आए तब भी वो अपने आप को अपोजिशन बोलते हैं। उनका एक फेमस हेडिंग है, फॉर एग्जांपल जॉन मेजर जब प्राइम मिनिस्टर हुए थे इंग्लैंड का, John Major is the prime minister of England, Guardian remains the opposition बोल के वो अपने आप को लिखे थे। जब लेबर का प्राइम मिनिस्टर आया, लेबर का जब प्राइम मिनिस्टर आया तब भी वो बोले तो लेबर का प्राइम मिनिस्टर आया है, even then Guardian will remain the opposition. मतलब ये जो धारणा है, ये मैं सिर्फ एक ही मीडिया की बात नहीं कर रहा हूँ। आजकल आपको तीन टाइप चार टाइप के मीडिया मिलते हैं। एक तो ट्रेडिशनल प्रिंट मीडिया जो कागज़ पे छपता है, दूसरा रेडियो मीडिया जो मोस्टली आजकल एफएम रेडियो हो गया है, तीसरा टीवी मीडिया और चौथा सोशल मीडिया। इसमें देखिए आप, सरकार का कंट्रोल, नियंत्रण दूसरे दूसरे मीडिया में दूसरे दूसरे टाइप के हैं। सबसे ज़्यादा कंट्रोल प्रेस पे है। आज भी डिफेमेशन केस या फिर कोई और केस या फिर पब्लिक डिस्टर्बेंस का केस हुआ तो न्यूज़पेपर पर ज़्यादा है, दूसरे चैनल पे, दूसरे मीडिया पे नहीं है।
सेकेंडली, गवर्नमेंट का सपोर्ट भी प्रेस पे ज़्यादा है। तीसरा, गवर्नमेंट के जो कानून है, कुछ तो कानून 200 साल पहले बनाए गए हैं, कुछ सौ, कुछ कानून आईपीसी का कोई कानून 150 इयर्स पहले बनाया गया था। तो उसमें जो वर्ड्स आपको मिलेंगे तो वो प्रेस बोल के मिलेंगे, मीडिया बोल के नहीं मिलेंगे। और रेडियो पे थोड़ा कंट्रोल है, क्योंकि रेडियो आज भी कोई प्राइवेट आदमी रेडियो का न्यूज़ नहीं चला सकता, प्राइवेट आदमी रेडियो का एंटरटेनमेंट चला सकता है। ये दूसरा। तीसरा, <clears throat> टीवी चैनल, टीवी चैनल पे भी है कंट्रोल, लेकिन वो सिर्फ अपना केबल एक्ट में जो आता है कंट्रोल सिर्फ उतना है, और सोशल मीडिया में तो बिल्कुल कंट्रोल ही नहीं है। तो इसलिए आज का जो पाठक है, जो रीडर है, उसको कंफ्यूज हो रहा है कि प्रेस में जो भाषा इस्तेमाल की जाती है और रेडियो में जो इस्तेमाल की जाती है, टीवी में जो होता है और सोशल मीडिया में, उसमें बहुत फ़र्क है। आप जो गाली, जो गाली गलौज, जो किसी का इंसल्ट करना जो सोशल मीडिया में कर सकते हैं, वो प्रेस में नहीं कर सकते। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मिसयूज़ नहीं होता, प्रेस भी मिसयूज़ हुआ है पहले, रेडियो भी हुआ है, टीवी भी हुआ है, सोशल मीडिया भी हुआ है। तो ये जो सिर्फ पावरफुल लोगों की आवाज़ बन जाना और पावरलेस लोगों की आवाज़ से दूर हट जाना, ये जो बात है ना, ये हमारे आज के जो ट्रेंड है, राइजिंग ट्रेंड, उसमें हम देखते हैं। इसीलिए कुछ लोग उसको Godi MEDIA बोल के बुलाते हैं। मैं तो उसको एंटी पीपल मीडिया बोलता हूँ, क्योंकि वो लोगों के हित का काम नहीं कर रहा है। वो जो पावर में है, जो सत्ता में है, हम्म, जो इस्तकबाल करते हैं, उनका जो दूसरों पे हक चलाते हैं, उनके फेवर में वो काम करता है, जो लोगों के फेवर में काम कर-, नहीं करता। इसलिए मैं तो बोलता हूँ ये एंटी पीपल मीडिया है, और हम उसको सोशल मीडिया बोल के बोलते हैं। मैं तो उसको एंटी सोशल मीडिया बोलता हूँ, क्योंकि वो लोगों को, लोग भाई भाई के बीच में झगड़ा लगाने का, हम्म, और नफ़रत का इजाफा करने का, और एक दूसरे को, दूसरे को ट्रस्ट नहीं रहे, वो दूसरों को शक की नज़र से देखे, ऐसा एक माहौल तैयार करने का काम जो कर रहा है ना, इस बैकग्राउंड में हम, हम उनको देखना चाहिए।